तो चलिए आपके दिमाग में आ रहा होगा कि हमारा जो हंड्रेड पावर जीरो है तो जीरो है तो जीरो के बाद जीरो होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। किसी की पावर जीरो हो उसकी वैल्यू होती है वन, तो आपका ऑप्शन कौन सही हो जाएगा, वन, जीरो सही नहीं होगा। तो इस तरह से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। पहले हम लोग फार्मूला डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद जो है आपको फार्मूला की डिस्कस करने के बाद आपको एक्सरसाइज पर लेकर चलते हैं जो कि chapter 12 class 8 का है ही। तो आइए फार्मूला देखते हैं। Power m multiply by a की power n, देखो यहाँ नीचे ए, ए यानी सेम है, तो इसका मतलब हो जाता है ए की power m plus n। पहली बात, बेस सेम है, मल्टीप्लाई में है तो power क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है, और बेस दोनों मिला करके एक बेस लिया जाता है और दोनों की power को जोड़ सकते हैं। ये पहला रूल है। रूल नंबर वन यही कहता है कि in multiplication if base is same then power must be added. And rule number two क्या है, ए की power m divided by a की power n, अगर डिवाइड में है तो बेस सेम है तो power क्या हो जाती है, माइनस एम माइनस एन हो जाती है। power क्या हो जाती है, सब्ट्रैक्ट हो जाती है अगर बेस सेम है और डिवीजन में है। तीसरा है, अगर तीसरे की बात हम लोग करें, ए की power m whole power n है, मतलब power का power अगर कभी भी मिलता है, power का power अगर रहता है तो ये power आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं, ए की power m multiply by n। तो अगर power का power होता है तो दो, दोनों power आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं। रूल ये कहता है अगर ए बी की power, ए बी की power m है या एन मान लीजिए, ए बी की power n है, इसका मतलब ए की power भी एन होगी मल्टीप्लाई बाई बी की power भी एन होगी। मतलब अगर होल power दिया गया है इसका मतलब अलग अलग power डिस्ट्रीब्यूट दोनों के साथ हो जाएगा। चौथा नियम यही कहता है। पांचवा नियम क्या कहता है, पांचवा नियम ये कहता है कि अगर हम लोग का ए बी, ए की ए, ए बी है और ए की power ए बी, वो ध्यान समझ लीजिए, इसी का उल्टा भी कह सकते हैं। अगर ए की power माइनस एन है तो इसका मतलब वन अपान ए की power एन लिखा जा सकता है। यानी अगर माइनस में है कहीं भी, अगर exponents कभी माइनस में है, अगर उसको प्लस में बनाना है सीधा उसको नीचे लेकर चले जाइए। जब ऐसा आप करेंगे तुरंत जो है exponents पॉजिटिव कैरेक्टर में बन जाएगा। तो ए की power माइनस एन को हम लोग कहते हैं जो है one upon a to the power n. और छठा जो फार्मूला है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको देखने में आपको काफ़ी ज़्यादा गलती कर सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि ए की power अगर किसी की power जीरो हो इसकी वैल्यू क्या होती है, वन। अगर मान लीजिए कहीं दिया है हंड्रेड, हंड्रेड की power जीरो दिया है तो आंसर जीरो मत लिखिएगा, आंसर क्या लिख दीजिएगा, वन।
एक लाख, दो लाख, दस लाख, कितनी भी चीज़ क्यों ना हो, अगर उसकी power जीरो हो तो आंसर क्या आ जाता है, one. Anything's power zero one हो जाता है। Exercise 12.1 class eighth का exponents and power. इसमें देखिए इवेल्युएट पहला क्वेश्चन आपका है, इसको आप देखिए evaluate three to the power minus two. तो थ्री टू द power देखिए माइनस टू जब कभी ऐसा रहता है तो यानी इसको हम लोग कौन सा फार्मूला हम बगल में हम फार्मूला का भी discussion करेंगे कौन सा फार्मूला लगा है। देखिए ए की power माइनस एन वाला लेगा, आपको पता है वन अपान अगर ए लिख देते हैं तो नीचे उसका power हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं, प्लस में हो जाती है। यानी थ्री की power माइनस टू है, इसका कौन सा फार्मूला, यही फार्मूला लगेगा। तो यहाँ लिखेंगे आप वन अपान थ्री और होल power हो जाएगा प्लस में, जो माइनस में है वो power किसमें बदल जाती है, प्लस में, प्लस में कितनी हो जाएगी टू, जाहिर सी बात है power टू। और थ्री के power टू का मतलब आप समझ सकते हैं दो बार थ्री थ्री है और थ्री थ्री दो बार है, इसका मतलब हो जाएगा वन अपान थ्री थ्री जा नाइन, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन आप समझ गए होंगे कौन सा formula लगा है, ए की power माइनस एन बराबर one upon a to the power n. दूसरा देखिए ध्यान से, माइनस फोर की power माइनस, तो माइनस है जाहिर सी बात है इसको वन अपान करना ही पड़ेगा, वन अपान कर देंगे तो सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी। तो माइनस फोर की power पहले था, ये इसको हम लोग लिख सकते हैं वन अपान माइनस फोर ही रहेगा, लेकिन होल power इसका क्या हो जाएगा, प्लस में टू हो जाएगा। समझ गए होंगे, क्योंकि ऊपर माइनस है, जब इसको नीचे लाएंगे तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, प्लस, तो ये चीज़ें हो जाएंगी। तो one upon minus four multiply by दो बार हो जाएगा माइनस फोर, तो जाहिर सी बात है माइनस माइनस मल्टीप्लाई होकर के प्लस हो जाता है, ये आपने पढ़ लिया है, हमने पढ़ाई भी दिया है। तो one upon minus four minus four यानी वन अपान प्लस में सिक्सटीन हो जाएगा, यही आपका क्या हो जाएगा, फोर फोर जा sixteen minus minus plus one upon sixteen हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। इसको आप समझने के बाद आ जाइए थर्ड पर। थर्ड पर क्या हम लोग सीखेंगे कि वन अपान टू की whole power minus five, minus five मतलब जाहिर सी बात इसको पलटिए, जब इसको चेंज करेंगे तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर न्यूमरेटर बन जाएगा, यानी टू की power अगर हम लोग कर देंगे तो प्लस में फाइव हो जाएगा। अगर ये one upon two one upon two का अपान करेंगे तो जाहिर सी बात है चेंज हो जाता है, ये ध्यान समझिएगा। तो ये जो अगर हम लोग टू ऊपर ले जाते हैं तो power जो है जो माइनस रहती है वो प्लस हो जाती है। चाहे तो आप इसको थोड़ा सा और समझ लीजिए कि वन अपान अगर हम ले जाएंगे वन अपान टू को होल power फाइव ये हो जाएगा, तो जाहिर सी बात है अपान का अपान क्या वन का power वन ही रहता है, तो ऊपर ये ऊपर जाएगा तो टू की power क्या बन जाएगा फाइव, अपान का अपान ऊपर चला जाता है तो ये आंसर क्या हो जाता है फाइव। और टू की power फाइव मतलब जानते हैं दो कितनी बार रहेगा, पाँच बार, तो two into two into two into two into two, तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, तो थर्टी टू आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह से आपने क्वेश्चन नंबर वन को अच्छे से समझ लिया होगा। आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर टू के बाद जो भी आता है उसको power के नोटेशन के रूप में लिखिए, लेकिन कैसे, पॉजिटिव exponents, exponents कभी निगेटिव नहीं होना चाहिए, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पर जैसे माइनस फोर की power फाइव है डिवाइड बाई माइनस फोर की power एट है, आपको पता है अगर बेस सेम है डिवाइड में है तो power आपस में क्या हो जाती है, सब्ट्रैक्ट हो जाती हैं। तो ये हो जाएगा माइनस फोर होल power क्या हो जाएगी, फाइव माइनस एट हो जाएगी। ध्यान दीजिएगा।
तो यहाँ पर क्योंकि बेस सेम है, डिवीजन में है, तो power सब्ट्रैक्ट हो जाती है। अब हम लोग देखते हैं कि माइनस फोर की power अगर आप देखेंगे ऊपर से तो फाइव में से माइनस थ्री आ जाएगी। जब यही चीज़ जो है नोटेशन जो माइनस में आ रहा है तो ये माइनस में नहीं होना चाहिए, यानी इसको हम लोग लिख सकते हैं वन अपान माइनस फोर और होल power क्या हो जाएगी थ्री। तो जब नीचे ले आएंगे तो वो आपका हो जाएगा power थ्री। तो exponents का इस तरह से आंसर आप लिखते हैं। टू की power थ्री की power जो है टू आया है, ये देखिए टू की power है, टू की power three whole power two, तो जाहिर सी बात है ऊपर वन की power भी टू होगी और नीचे टू की power थ्री की power भी टू होगी। तो वन का power चाहे जो करिए वन ही आता है, लेकिन टू की power हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, तो आंसर हो जाएगा वन अपान टू की power सिक्स। ये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो आया। तो पहली बात जो फार्मूला लगाया है यहाँ पर ए की power m divide by a की power n बराबर ए की power m minus n लगाया हमने, और ए की power यहाँ पर देखिए माइनस में था, माइनस एन बराबर one upon a to the power n हमने लगाया। और यहाँ पर आपने सेम चीज़ें लगाया कि ए की power m की power n अगर है तो ये हो जाता है ए की power m into N. तो इस तरह से आपने इस तीन फार्मूले का यूज करके पहला क्वेश्चन और दूसरे क्वेश्चन को आसानी से समझ लिया। तो स्टेप बाय स्टेप आपको चलते हैं और एक एक क्वेश्चन को अच्छे से बताते हैं। केवल आपका काम यही है कि वीडियो को खूब अच्छे से देखिए और exponents की सारी कमियों को दूर कर लीजिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। Power four into five upon three की power प्लस फोर, यहाँ देखिए माइनस थ्री है, माइनस थ्री की power four multiply by five upon three whole power four. तो यहाँ से ध्यान दीजिए, अगर माइनस यहाँ पर है तो यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है, बस यहाँ पर थोड़ा सा ये ध्यान दीजिएगा थ्री की power क्या है फोर, तो यहाँ से देखिए चार बार अगर कोई भी चीज़ इवन नंबर में होती है तो वो power प्लस होती है, माइनस भले ही हो। अगर माइनस की power इवन नंबर हो, two four six eight ten हो, ऐसा हो तो हमेशा क्या होती है प्लस हो जाती है। तो यहाँ पर ये जो वैल्यू हो जाएगी चार बार जब माइनस थ्री माइनस थ्री करेंगे तो ये क्या हो जाएगी, आपको समझाने के लिए कर रहे हैं। तो three three minus minus plus, फिर minus minus plus, three three nine, three three nine, तो चार बार जब आप करेंगे तो थ्री की power फोर आपका प्लस में हो जाएगी, क्योंकि जाहिर सी बात है आप इसको समझ सकते हैं, चार बार अगर होगी तो माइनस माइनस प्लस होता है, और फाइव power फोर तो रहेगा ही, नीचे हो जाएगा थ्री की power फोर। आपको पता है अगर होल power में है, डिवीजन में है, ए की power m divide by, मतलब अगर फाइव बाई थ्री का होल power है, इसका मतलब फाइव power भी फोर होगा, थ्री की power भी फोर होगा, three power four three power four cut जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा फाइव की power फोर। तो ये आपका क्या हो जाएगा आंसर, फाइव की power फोर जो आपका बचा ये तो पूरा कैंसिल हो गया, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अभी आप कहेंगे कि माइनस कैसे कट गया, ये माइनस भले लिखा हुआ लेकिन इसकी power प्लस है, तो power प्लस होगी तो जाहिर सी बात है थ्री power फोर लिख सकते हैं, और यहाँ बेटा इस तरह से कैंसिल हो जाएगा, फाइव power फोर आपका आंसर हो जाएगा। पॉजिटिव नोटेशन में लिखना था तो पॉजिटिव नोटेशन में हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सीरियस हो जाइए, यहाँ कौन सा फार्मूला लगा है ध्यान दीजिएगा पहले। तो यहाँ का कोई फार्मूला जो आपका लगा है a upon b whole power अगर मान लीजिए यहाँ पर m लगा है तो मतलब a की power भी m होगा अपान b की power भी m होगा। ये भी फार्मूला आपको बता दिया जा रहा है, तो अलग अलग होगा तो इस तरह लगा देंगे। अब यहाँ पर इस तरह ध्यान दीजिए, a की power माइनस में है, a की power minus seven upon three की power माइनस टेन है। तो देखिएगा यहाँ पर तो माइनस थ्री की power जो है आपका, सॉरी थ्री की power क्या है, minus seven divided by three की power माइनस टेन। ऐसा केस में यानी बेस सेम है तो power क्या होगी, सब्ट्रैक्ट होती है, लेकिन खुद ही यहाँ माइनस है तो power कैसे बढ़ेगी, ध्यान दीजिएगा। थ्री की power माइनस सेवन तो रहेगा ही। अब यहाँ पर क्या करते हैं कि अगर यहाँ माइनस सेवन है और इस टेन को ले जाएंगे, माइनस पहले से लगाएंगे और माइनस टेन तो यहाँ लिखेंगे ही, और इंटू करके जो आपका चला आ रहा है उसको तो करेंगे ही, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं होना चाहिए। तो ये थ्री की power माइनस सेवन और माइनस माइनस क्या होगा, प्लस टेन इंटू थ्री की power क्या होगा, माइनस फाइव। तो यहाँ देखते जाएंगे तो थ्री की power दस में से सात घट जाएगा और टेन की power थ्री हो जाएगा, इंटू टी थ्री की power क्या होगा, माइनस फाइव। अब बेस सेम है, power को ऐड कर दीजिए तो यहाँ आपका हो जाएगा थ्री की power थ्री माइनस फाइव, यानी घटेगा ही, ऐड भले कर रहे हैं लेकिन चूंकि अपोजिट साइन है इसलिए सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो बचेगा क्या, थ्री की power माइनस टू, आंसर आ जाएगा, लेकिन हमको प्लस में लिखना है वन अपान थ्री की power टू, ये आपका क्या होगा, आंसर हो जाएगा। ऊपर power क्या है, सेम है, तो यहाँ लिख देंगे two multiply by minus seven whole power, हम लोग क्या लिख देंगे, माइनस थ्री। जब कभी ऐसा केस होता है कि power सेम हो तो बेस को आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं, यानी यहाँ पर हम लोग लगा सकते हैं ए की power m multiply by b की power m हो तो हम लोग लिख देते हैं ए इंटू बी की power m। तो इस तरह भी इसको लिखा जा सकता है। ये आपका exponents का formula. अगर power सेम हो तो आपस में अंदर वाले को मल्टीप्लाई करके होल power लिख सकते हैं। यहाँ पर जब आप देखेंगे तो सेवन टू जा माइनस फोर्टीन, क्योंकि यहाँ पर माइनस यहाँ पर प्लस है, और होल power माइनस थ्री, तो ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। लेकिन हमको लिखना किस में है, पॉजिटिव में। पॉजिटिव में लिखने का मतलब power इसकी पॉजिटिव होना चाहिए, तो वन अपान माइनस फोर्टीन और होल power क्या हो जाएगी, प्लस में थ्री। तो नीचे ले जाएंगे तब जा कर के ये आपका आंसर बनेगा। थोड़ा सा ध्यान दीजिए, जैसे ही ये माइनस फोर्टीन की power माइनस थ्री है तो जाहिर सी बात ये प्लस में नहीं, इसको लाना है, power को प्लस में होना ही चाहिए क्योंकि पॉजिटिव exponent नोटेशन में करना है। तो हम लोग नीचे लेकर आएंगे, यानी वन अपान कर देंगे तो power प्लस में हो जाएगी। अच्छे से चीज़ों को समझ लीजिए। थ्री की power जीरो है, थ्री की power जीरो का मतलब होता कितना है आप जानते हैं, किसी की power जीरो हो जाए उसका आंसर होता है वन। क्या होता है, वन, ये बात आपको पता है। प्लस फोर की power माइनस वन मतलब होता है वन अपान फोर, किसी की power जीरो हो यानी वन अपान फोर की power प्लस वन हो जाएगी, अगर ऊपर माइनस है तो यहाँ प्लस वन हो जाएगी। और ब्रैकेट क्लोज करके यहाँ टू की power टू का मतलब होता कितना है, फोर, टू इंटू टू दो बार है, दो बार होने का मतलब टू इंटू टू है, टू टू जा हो जाता है फोर। तो ये बात आपको ध्यान देना है।
अब देखिए one plus one upon four और होल power, जाहिर सी बात है one plus one upon four और होल power आपका हो जाएगा यहाँ पर फोर। तो यहाँ पर बेहतरीन ढंग से आपको समझना है कि अगर इसका आपको ऐड करना है तो जाहिर सी बात है क्या लेना पड़ेगा, एलसीएम। तो देखिए एलसीएम किस तरह से आप लेते हैं, one upon one plus one upon four. अगर हम लोग देखेंगे एलसीएम इसका देखेंगे तो एलसीएम हो जाएगा फोर, फोर वन फोर का एलसीएम आपको पता है कितना हो जाता है, फोर। और फोर वन का एलसीएम अगर फोर हो गया, वन का टेबल पढ़ो फोर टाइम्स, तो फोर टाइम्स गया बेटा, फोर वन फोर जा फोर, फिर फोर से वन में इंटू करते हैं, फोर वन जा फोर, फिर प्लस फोर से फोर कट गया, वन आया, वन वन जा वन, तो जाहिर सी बात है इंटू क्या हो गया फोर, तो फोर वन कितना हो गया five upon four multiply by four, four से फोर कैंसिल हो जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा फाइव, यही फाइव आपका आंसर हो जाएगा। यानी कि टू की power minus one, two four की power minus one divide by two की power माइनस टू कैसे सॉल्व करेंगे, तो जाहिर सी बात है टू की power माइनस वन इसको भी टू की power के रूप में पहले चेंज करना पड़ेगा। तो फोर को अगर आप तोड़ेंगे तो आप जानते हैं फोर को तोड़ेंगे टू टू जा फोर आता है, यानी दो बार टू आएगा, यानी टू की power टू लिख सकते हैं। तो यहाँ देखिए यहाँ करेंगे टू की power माइनस वन, ठीक है, मल्टीप्लाई यहाँ पर हम लोग करेंगे तो टू की power टू लिख सकते हैं, होल power क्या लिख देंगे माइनस वन। अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर डिवाइड करना जाएगा टू की power माइनस टू से, अभी इसको ऐसे रहने दीजिए, यहाँ पर ध्यान दीजिए टू की power minus one multiply two की power, power का power, जब कभी ए की power m होल की power n होगी तो power का power आपस में होता है मल्टीप्लाई, तो टू इंटू हो जाएगा माइनस वन और डिवाइड जो चल रहा है उसको चलने दीजिए टू की power माइनस टू। यहाँ देखिए टू की power यहाँ भी हो जाएगा टू की power minus one into two की power टू वन जा टू माइनस टू, और डिवाइड यहाँ किसे करना है टू की power माइनस टू से। तो यहाँ देखिए बेस सेम है, power क्या हो जाएगी ऐड हो जाएगी, तो टू की power माइनस वन और माइनस टू और डिवाइड किसे करना है आपको टू की power माइनस टू से। अब यहाँ देखिए यहाँ से हम लोग थोड़ा सा इधर ले चलते हैं आपको और इसको बताते हैं टू की power minus one minus two अगर ऐड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस थ्री हो जाएगा, मल्टी डिवाइड बाई यहाँ देखिए टू की power कितना हो जाएगा माइनस टू ही है। अब बेस सेम है, power आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाती है, डिवीजन का नियम है, बेस सेम है, power आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी तो minus three minus minus two. तो आप ध्यान दीजिएगा तो टू की power minus three minus minus plus two यानी टू की power माइनस वन हो जाएगी, थ्री में से टू घटेगा तो माइनस वन हो जाएगी, टू की power कितना हो जाएगी माइनस वन, और इसी टू power माइनस वन को नीचे लिख देते हैं तो वन अपान क्या लिखते हैं टू, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा वन अपान। इसका मतलब देखिए जब आप अपान का अपान वन अपान टू है तो इसको प्लस में बनाने के लिए टू को ऊपर ले जाइए, इसको ले सकते हैं टू की power plus two प्लस यहाँ लिख सकते हैं थ्री की पावर प्लस टू प्लस यहाँ लिख सकते हैं फोर की पावर प्लस टू। जब ऊपर हम लोग ले जाएंगे सभी जो मतलब साइन है, ये तो साइन क्या हो जाएंगे चेंज। तो ये चीज़ आपका नियम आप जानते भी होंगे कि बेस को भाई अपान कपान करने का मतलब वो सीधा ऊपर चला जाएगा, उसका पावर जो है हम लोग प्लस बना देंगे। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब बे यहाँ पर टू की पावर टू का मतलब क्या होगा, टू इंटू टू, और थ्री की पावर टू का मतलब थ्री इंटू थ्री, फोर की पावर टू का मतलब four into four, two two जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन, फोर फोर जा सिक्सटीन, तो सोलह नौ पच्चीस चार उनतीस यानी ट्वेंटी नाइन, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो इतना ज़्यादा आसान होता है चीज़ों को करने के लिए, बस आपको समझिए वन बाई टू की होल पावर माइनस टू है तो भाई ये कैसे चेंज होता है, जाहिर सी बात है वन अपान टू था, अगर उसका वन अपान कर देंगे होल पावर प्लस में हो गया तो जाहिर सी बात है टू ऊपर चला जाएगा, होल पावर प्लस टू में हो जाएगा। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि क्या किया गया है। और बाकी जानते हैं जो जिसका पावर जितनी बार है उतनी बार मल्टीप्लाई हुआ है, थ्री थ्री जा नाइन, फोर फोर जा सिक्सटीन, सोलह नौ पच्चीस और चार उनतीस, टेन ट्वेंटी नाइन, ये आपका आंसर हो जाएगा। आइए स्टूडेंट्स हम लोग पहुंच चुके हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का फोर्थ पर। थ्री की पावर माइनस वन, फोर की power minus one, five power minus one, whole power यहाँ क्या लगा हुआ है जीरो, तो इसको सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है। जब इसकी वैल्यू जीरो लिखा है तो आप लिखिए कि हम जानते हैं, हम क्या करते हैं, जानते हैं, हम क्या जानते हैं, आइडेंटिटी ए की पावर जीरो की वैल्यू होती है वन, इसलिए पूरे की वैल्यू थ्री की power minus one plus four की power minus one plus five power minus one whole power अगर जीरो हो जाएगा तो इसका आंसर हो जाएगा वन। ओके, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर, क्योंकि किसी की पावर जीरो की वैल्यू क्या होती है वन। तो ये बात को आप समझ गए होंगे किसी की पावर जीरो की वैल्यू क्या होती है वन। आपको पता होगा ए की पावर m की पावर अगर n है तो a की power m multiply by n, यानी पावर पावर आपस में क्या हो जाती है मल्टीप्लाई। इस तरह से आप देखेंगे तो दो दो आपका क्या हो जाएगा multiply, minus two upon three whole power minus two two जा क्या होगा फोर। अब कोई चीज़ माइनस में होती है जाहिर सी बात इसको हम लोग क्या करते हैं चेंज करते हैं, पलट देते हैं। पलट देने का मतलब थ्री अपान माइनस रहेगा ही, अपान टू कर देंगे, होल पावर हो जाएगा प्लस, यानी डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर को अगर चेंज कर देते हैं तो पावर क्या हो जाती है पॉजिटिव में हो जाती है। तो जाहिर सी बात है इसको चाहें तो आप आंसर लिख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर सिंप्लीफाई करना चाहें तो भी इसको कर सकते हैं। क्योंकि वैल्यू पाने की बात कह रहा है तो इसको आप बिल्कुल करिए, minus three multiply minus three multiply minus three multiply minus three, चार बार है चार बार लिखेंगे। यहाँ पर आप लिखेंगे two into two into two into two, तो जाहिर सी बात है एक दो तीन चार, चार बार है तो minus minus plus minus minus plus सब कुल मिला के इवन नंबर है तो ये प्लस हो जाएगा। थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, थ्री जा एट्टी वन।
एट्टी वन, यहाँ पर टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, तो ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। मतलब आप देखिए एट को क्या लिख सकते हैं, एट को लिख सकते हैं टू फोर जा एट, फिर टू से लिखेंगे टू टू जा फोर, टू वन जा फोर, मतलब तीन बार क्या लिख सकते हैं टू। तो इसको लिख दीजिए टू की पावर थ्री और होल पावर क्या है minus one, multiply five power three upon क्या हो जाएगा टू की पावर माइनस फोर। जाहिर सी बात है अब यहाँ पर पावर का पावर आपस में क्या होगा मल्टीप्लाई, ए की पावर एम की पावर एन है, इसका मतलब ए की पावर एम इंटू एन हो जाएगा। उस हिसाब से देखेंगे तो टू की पावर माइनस थ्री हो जाएगा, मल्टीप्लाई फाइव पावर थ्री हो जाएगा, अपान हो जाएगा टू की पावर माइनस फोर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए ऊपर माइनस थ्री है, नीचे माइनस फोर है, तो ये पावर ऊपर जाएगा तो क्या करेगा, डिवाइड है तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो टू की पावर माइनस थ्री और प्लस माइनस माइनस फोर हो जाएगा, और इंटू फाइव की पावर क्या होगा थ्री। देखिए ध्यान से, बेस सेम है तो पावर सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट मतलब माइनस होगी, लेकिन ये भी माइनस है तो माइनस माइनस बाद में क्या हो जाएगी, जाहिर सी बात है प्लस हो जाएगी, और इंटू कितना है फाइव पावर थ्री। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, टू की पावर फोर में से थ्री जाएगा तो वन, टू की पावर वन यानी टू ही रहेगी और फाइव पावर थ्री है तो टू इंटू फाइव थ्री बार रहेगा, तो five into five into five तीन बार रहेगा, पाँच दुना दस पचे पचास पंचे दो सौ पचास, यानी टू फिफ्टी आपका क्या हो जाएगा जो है आंसर। आप इधर से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, टू जा टू फिफ्टी। तो इस तरह से आप आंसर निकाल सकते हैं। कौन सा फार्मूला लगाया गया है ये हमने आपको बता दिया। चलिए यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा आपको अच्छे से बताते हैं चीज़ों को कैसे करते हैं। देखिए यहाँ पर फाइव पावर माइनस वन है, क्वेश्चन नंबर फोर का सेकंड exercise 12.1। Five power minus one का मतलब क्या होता है और टू की पावर माइनस वन का, इसको मतलब पहले ये समझिए बेस सेम नहीं है लेकिन पावर क्या है सेम है, तो ये हो जाएगा five into two whole power क्या हो जाएगा माइनस वन। आपको हमने बताया था अगर ए की पावर भी एम है और यहाँ बी की पावर एम है, मतलब एम सेम रहेगा लेकिन इसका नीचे वाले जो हो जाएंगे मल्टीप्लाई, यानी ए इंटू बी की पावर हो जाता है एम, तो दोनों आपस में इंटू हो जाता है, पावर सेम हो जाती है। इस हिसाब से करेंगे सिक्स की पावर माइनस वन यहाँ पर है ही, तो फाइव टू जा टेन, टेन की पावर माइनस वन है इंटू सिक्स की पावर माइनस वन है, तो जाहिर सी बात है फिर यहाँ पर क्या हो गया पावर सेम है और ये से डिफरेंट है, तो आपका मतलब हो गया टेन इंटू सिक्स हो जाएगा होल पावर माइनस वन। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर टेन सिक्स जा क्या होगा sixty whole power minus one, और माइनस वन को प्लस में करने के लिए वन अपान सिक्सटी की पावर वन हो जाएगा, जिसको हम लोग वन अपान सिक्सटी कह सकते हैं, क्योंकि नीचे जब गई पावर क्या हो गई प्लस हो गई। तो इस तरह से बहुत ही मतलब अच्छे तरीके से आप समझ गए होंगे। यहाँ पर केवल एक फार्मूला लगा है कि पावर सेम है तो बेस आपस में मल्टीप्लाई कर जाते हैं, इसी हिसाब से इसका आपका आंसर आपको वन अपान सिक्सटी मिल जाएगा।
exercise 12.1 का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है find the value of m, m की किस वैल्यू के लिए 5 की power m divide by 5 power minus three equal to होगा 5 की power 5 के। तो देखिए ध्यान से खूब अच्छे से इसको देख लीजिए क्योंकि अब अननोन पाना है। तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं 5 की power m और डिवाइडेड बाई क्या है 5 की power minus three is equal to आपका हो जाएगा 5 की power 5। तो जाहिर सी बात है यहाँ बेस सेम है, डिवीजन में है तो power सब्ट्रैक्ट हो जाएगी। तो 5 की power आपका हो जाएगा m माइनस, लेकिन यहाँ पर क्या लगा हुआ है माइनस, तो माइनस थ्री इस तरह से सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, बराबर हो जाएगा 5 की power 5। Formula क्या लगा हुआ है तो आपको लगा हुआ है ए की power m अपान ए की power n बराबर ए की power m minus n. इस formula यहाँ बगल में जरूर मेंशन कर दिया करिए क्वेश्चन लगाते समय। तो देखिए अब यहाँ पर ध्यान देंगे तो 5 की power हो जाएगा m plus three is equal to five की power हो जाएगा 5। तो जाहिर सी बात अब देखिए बेस दोनों का सेम हो गया तो power को हम कंपेयर कर लेंगे। जब बेस सेम होता है तो power को क्या कर लेते हैं, कंपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ लिखिएगा एक line, comparing its power, comparing its power, इसके power को हम कंपेयर कर लेंगे तो जाहिर सी बात है m plus three is equal to यहाँ पर मिल जाएगा 5, और 3 अगर दूसरी साइड जाएगा तो साइन चेंज कर लेता है तो equal to five minus three answer आपका आ जाता है 2। तो m का आंसर बेटा आपका क्या हो जाएगा 2, यही आपका आंसर है। तो इस तरह वैल्यू पाने में कंफ्यूज मत होइएगा। फार्मूला लगाने के बाद इस जो बेस है समझ लो कैंसिल ही हो कर सकते हैं, यानी ये बेस तो m हो गया तो बस ऊपर ऊपर के power को कंपेयर करके इक्वेट कर लेते हैं और आपका आंसर आ जाता है जो आपको चाहिए। देखिए यहाँ पर देखिए one upon three whole power minus one यहाँ पर लगा हुआ है minus one upon four whole power कितना लगा हुआ है माइनस वन। तो यहाँ ध्यान दीजिए उसका भी power माइनस वन है, तो जाहिर सी बात इसको थोड़ा चेंज करिए। जब यहाँ पर माइनस वन लगा हुआ है तो इसको हम लोग क्या ले सकते हैं 3 की power 1। अगर हम लोग चेंज कर देंगे 1 को नीचे लाएंगे, 1 लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, माइनस यहाँ हो जाएगा 4 की power 1, ये प्लस हो जाएगा, और होल power कितना लिखा हुआ है माइनस वन। तो जाहिर सी बात है आंसर जब देखेंगे 3 की power 1 मतलब three minus four whole power minus one, ये वन का power थ्री की power 1 हो कोई मतलब नहीं है, यानी 3 एक बार है तो 3 ही रहेगा। तो यहाँ आप देखेंगे माइनस वन की power क्या आंसर आ जाएगा माइनस वन, और ऊपर इसको माइनस बनाने के लिए वन अपान माइनस वन की power मतलब 1 हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है वन अपान माइनस वन को ही हम लोग वन वन जा वन लिखते हैं, यानी आंसर आपका हो जाएगा माइनस वन। तो इस तरह से इस बात को आपको समझ लेना है कि किस तरह से लिखाएंगे कि यानी वन अपान माइनस वन का मतलब होता है ऊपर प्लस है नीचे माइनस है, मोल मल्टी डिवाइड करने के बाद माइनस ही तो आएगा, वन वन जा वन। तो ये आपका पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन देखिए फाइव अपान एट की power माइनस सेवन।
एट अपॉन फाइव की power माइनस फोर, तो जाहिर सी बात है इसको थोड़ा सा सेम कर लीजिए क्योंकि एट बाई फाइव है, यहाँ क्या है फाइव बाई एट है, इसको एट बाई फाइव करिए। एट बाई फाइव जैसे डिनोमिनेटर न्यूमरेटर में चेंज कर देते हैं तो इस power क्या हो जाती है, मतलब प्लस हो जाएगी, अगर माइनस है तो प्लस हो जाएगी, प्लस है तो माइनस हो जाएगी, इधर प्लस सेवन हो जाएगी और इंटू एट अपॉन फाइव की power क्या हो गई माइनस फोर। अब देखिए बेस सेम है तो power क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी। तो यहाँ होता है eight upon five whole power seven minus four, क्योंकि एड तो हो रही है लेकिन यहाँ माइनस है तो माइनस लगेगी। चाहे आप एक स्टेप यहाँ पे बढ़ा सकते हैं अगर समझ में थोड़े से दिक्कत हो रही, प्लस लिख दीजिए माइनस फोर लिख दीजिए, तो जाहिर सी बात है ये आपका हो जाएगा eight upon five whole power seven minus four, तो आपको पता ही होगा सात में से चार घट जाएगा तो आंसर क्या आ जाएगा थ्री। तो एट अपान फाइव की होल power क्या हो गया थ्री, सात में से चार गया तीन। अब यहाँ आठ तीन बार होगा, eight into eight into eight तीन बार लिखेंगे, नीचे five into five into five लिखेंगे। एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर है, फिर उसको किससे इंटू करना पड़ेगा एट से, तो जाहिर सी बात सिक्सटी फोर को अगर एट से कर, करेंगे, एट फोर जा थर्टी टू, एट सिक्स जा फोर्टी एट और थ्री पाँच सौ बारह, यानी फाइव वन टू आएगा। नीचे आपको पता ही है एक सौ पच्चीस आता ही है, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, तो ये आपका आंसर हो जाएगा पाँच सौ बारह अपान एक सौ पच्चीस। इस तरह से आपने क्वेश्चन यहाँ देख रहे हैं ट्वेंटी फाइव है, यहाँ पर टी की power माइनस फोर है। ट्वेंटी फाइव को आप फाइव की power में लिख सकते हैं, फाइव की power two, five into five क्या होता है ट्वेंटी फाइव, इंटू टी की power माइनस फोर आप रहने दीजिए, और यहाँ पर आप देखिए फाइव की power आप क्या लिख सक लिखा ही हुआ है माइनस थ्री, और इसको आप चाहें तो लिख सकते हैं फाइव इंटू टू, फाइव टू जा होता है टेन, और नीचे आप लिख सकते हैं टी की power माइनस एट। अब देखिए बेस सेम है तो ऊपर power आएगी सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, तो यहाँ से यहाँ से थोड़ा ध्यान दीजिए, इसका power क्या है वन है, तो इसका power अगर वन है तो इसके सहारे से इसको इंटू कर देंगे, तो फाइव power टू नीचे आपका हो जाएगा फाइव power माइनस थ्री में बेस सेम है, power जुड़ जाएंगी, ऐड हो जाएंगी इंटू, और यहाँ पर टू बचा हुआ है, नीचे टू लिखे रहिए आप, नीचे फिर कोई परिवर्तन नहीं करेंगे, यहाँ पर टू लिखे रहेंगे बस। यहाँ पर ऊपर देखिए टी की power माइनस फोर है, माइनस ये एट ऊपर चला जाएगा, जाहिर सी बात है ये आपका ऊपर चला जाएगा तो माइनस एट, तो अब सब्ट्रैक्ट हो गया। तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, five power two multiply T की power minus four minus minus plus eight हो जाएगा, और नीचे फाइव की power यहाँ पर थ्री, यहाँ पर देख रहे होंगे माइनस थ्री में से वन जाएगा तो भी ये आंसर क्या आ जाएगा टू ही आ जाएगा, लेकिन माइनस में आएगा, ध्यान दीजिएगा। और, और यहाँ पर नीचे टू बचेगा। अब इसको ऊपर जब लेके आएंगे तो क्या होगा, फाइव की power यहाँ पर टू है, माइनस यहाँ माइनस टू हो जाएगा, जब power बेस सेम है power सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, और जो है नीचे टू बचा हुआ है और इंटू आपका हो जाएगा टी की power आठ में से यानी एट माइनस फोर, तो आंसर आ जाएगा फोर। तो यहाँ फाइव की power यहाँ पर प्लस फोर हो जाएगा, फाइव power फोर अपान क्या होगा टू इंटू टी की power आपका हो जाएगा फोर। तो पाँच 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 चार बार रहेगा, तो यहाँ जाहिर सी बात है पचपन पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस पंचे छः सौ पच्चीस यानी six twenty five upon two into T की power क्या हो जाएगा फोर। ये आपका क्या होगा answer, six twenty five upon two into T to the power four, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। I hope इस वीडियो को आप बहुत ही कम समय में और आसानी से सीख गए होंगे। आइए हम इसका दूसरा पार्ट करते हैं। अभी हम लोग इसका पहला पार्ट कर रहे थे, कैसे आपको इसको करना है। आइए हम इसको दूसरे पार्ट को भी शुरू करते हैं। क्या है वो क्या दिया गया है, five power minus seven, six power minus five. तो यहाँ देखिए, देखिए ध्यान से, थ्री की power माइनस फाइव है, तो चलिए थ्री की power माइनस फाइव हम लिख देते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जैसे ही आप यहाँ टेन को देखिए, टेन को तोड़ सकते हैं आप, बिल्कुल तोड़ दीजिए। टू इंटू फाइव होता है टेन, तो ये हो जाएगा होल power माइनस फाइव। वही ही जैसे वैसे लिखा हमने, बस टेन को तोड़ दिया। टू फाइव या टेन होता है, जाहिर सी बात है, इसको तोड़ दिया हमने। अब यहाँ एक सौ पच्चीस से जाए फाइव power क्या हो जाएगी three, five into five into five, तीन बार करेंगे तभी तो एक सौ पच्चीस आएगा। इसको सब तोड़ते चलिए। फाइव power माइनस सेवन है, अच्छी बात है, इसमें हम कुछ भी छेड़खानी नहीं करेंगे, माइनस सेवन कर देंगे। और इंटू इस सिक्स को हम लोग टू इंटू थ्री कर सकते हैं और होल power आपका माइनस फाइव तो है ही। अब इसे थोड़ा सा आगे सॉल्व करते हैं इसको, ताकि यहाँ आपको समझ में आ जाए। थ्री की power माइनस फाइव है, आप इस बात को ध्यान दीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। थ्री की power माइनस फाइव हो जाएगी इंटू यहाँ पर जब base two into five whole power है तो मतलब power दोनों की power है, टू की power माइनस फाइव इंटू क्या होगा फाइव की power माइनस फाइव इंटू आपका है फाइव की power थ्री। नीचे, नीचे भी इसी तरह से करेंगे, फाइव की power माइनस सेवन और यहाँ टू इंटू थ्री की power क्या है माइनस फाइव, मतलब टू की power भी माइनस फाइव हो जाएगा और थ्री की power भी माइनस फाइव हो जाएगी। यहाँ पर माइनस सेवन है, टू की power माइनस फाइव इंटू क्या होगा थ्री की power माइनस फाइव। तो यहाँ पर जब आप देखिए टू की power minus five minus five direct भी आप कैंसिल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। फाइव power माइनस सेवन है, यहाँ फाइव power थोड़ा चेंज है इसलिए हम लोग नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए थ्री की power यहाँ पर कुछ और है, थ्री की power माइनस फाइव है, दोनों सेम है क्या, जाहिर सी बात है यहाँ माइनस फाइव, यहाँ भी थ्री की power माइनस फाइव है, दोनों वैल्यू सेम है, इसलिए इन दोनों power को भी क्या कर देंगे कैंसिल आउट कर देंगे। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आंसर आप देखिएगा तो फाइव की power माइनस फाइव में प्लस थ्री हो जाएगा, क्योंकि दोनों की power क्या है सेम नहीं है, लेकिन बेस सेम है, मल्टीप्लाई में है, power सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी, यानी भाई होगी एड, लेकिन, लेकिन यहाँ पर देखिए अपोजिट साइन है तो सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी। नीचे फाइव power माइनस सेवन है, तो यहाँ आपका क्या बन जाएगा फाइव की power माइनस टू, नीचे बनेगा फाइव power माइनस सेवन। नीचे बनेगा क्या, नीचे तो सब लिखा ही गया है। अब जब ऊपर लेकर के आएंगे तो फाइव power माइनस सेवन और माइनस माइनस सेवन हो जाएगा, यहाँ पर माइनस टू है, जो भी ऊपर रहेगा five power minus two minus minus seven, तो आंसर हो जाएगा फाइव पावर माइनस टू और माइनस माइनस प्लस सेवन। तो जाहिर सी बात है ये फाइव पावर सेवन में से टू घटेगा तो फाइव आएगा, पाँचों पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस छः सौ पच्चीस। देखो पाँच अगर हम लोग पाँच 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 इंटू पाँच करते थे तभी हम लोग निकाले पचास पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस में अगर हम लोग फिर से अगले पाँचवें से जब इंटू कर देंगे तो पाँच पच्चीस पच्चीस पाँच दूना दस दो बारह पाँच एक तीस इकतीस सौ पच्चीस यानी थ्री वन टू फाइव, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। और कुछ बचा ही नहीं है और कुछ आएगा ही नहीं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा थ्री वन टू फाइव। ओके।